Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज हम लेके आए हैं बहुत ही टेस्टी सी गाजर से बनने वाली गाजर वाली जेली वाली मिठाई। तो ऐसे तो आपने गाजर की कई recipe बनाई होगी, जैसे गाजर का हलवा बनाया होगा, गाजर की और भी कई recipe बनती है, बर्फ़ी बनती है और गाजर पाक बनती है, कई recipes बनती है। तो आज हम बनाने वाले हैं गाजर की जेली वाली मिठाई। तो हमने गाजर लिए करीबन आधा किलो से लगभग ली है। तो इन्हों को मैंने अच्छे से धो लिया था, धो के इन्हों को अच्छे से साफ़ करके छील लिया है और अब मैंने इनको दोबारा भी धो लिया है। धो के अब मैं कर रही हूँ इनको छोटे छोटे टुकड़ों में कट। तो इसकी जो recipe बना रहे हैं बहुत ही जल्दी बन जाती है और ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता और दिखने में भी बहुत ही अच्छी लगती है और खाने में तो लगती है। जैसे इसका टेस्ट आता है आइसक्रीम जैसा, बीच में आइसक्रीम जैसा आता है, जैसे आप मार्केट से जेली खरीद के लाते हो वैसे ही आप घर में भी बना सकते हो। बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही आसानी से बन जाती है। देखने में आपको लग रही होगी कैसे बनाई है, पर आप एक बार ये recipe देख लोगे ना तो आपको बिल्कुल आसान लगने लगेगी और आप झटपट से बना लोगे। तो इनको मैं छोटे छोटे टुकड़े कर रही हूँ, ज़्यादा बड़े पीसेज में नहीं करना है क्योंकि हमें इनको करना है बॉईल, इसलिए मैं छोटे छोटे टुकड़ों में इनको कट कर रही हूँ गाजर को। तो इस तरह से हमें इनको कट कर लेना है। देखिए मैंने पूरी गाजर को कट कर लिया है, छोटे छोटे पीसेज में कट कर लिया है। और अब मैं इनको धोने वाली नहीं हूँ क्योंकि मैंने पहले ही इनको धो के फिर कट किया था। यदि आप ना धो तो फिर इसको धो के फिर ही बाद में यूज लीजिएगा। तो ये मैंने एक भगोनी ले ली छोटी सी और इसमें मैंने डाल दिए गाजर के पीसेज पूरे जो कट किए हैं और इसमें मैं डाल दे रही हूँ पानी। तो पानी इसमें मैं कितना डालूँगी, जैसे आधा किलो के लगभग मैंने गाजर ली थी तो डेढ़ गिलास के लगभग मैं पानी डालूँगी इसमें। तो आपको कितनी गाजर लेनी है उसके अकॉर्डिंग देख के आप डालिएगा पानी। तो मैं इसको बॉईल करने के लिए रख दूंगी। गैस का फ्लेम आपको स्लो टू मीडियम पे रखना है, मैं इंडक्शन पे बना रही हूँ। तो इनको बॉईल कर लेना है। तो ये मैंने बॉईल कर ली है, देख सकते हो बिल्कुल बॉईल हो चुकी है। और मैं इंडक्शन को अब बंद कर दूँगी। इंडक्शन चूल्हे पे बना रही हूँ तो मैं अब इसको बंद कर दे रही हूँ और हम नीचे उतार लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो मैं इस पानी से अलग कर ले रही हूँ, जो गाजर है उनको अलग कर लेंगे और पानी को अलग कर लेंगे। तो जो है पानी है इसको फेंकना नहीं है, इसको भी आपको आगे यूज लेना है। और ये गाजर अलग मैंने रख दी और पानी को मैं एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। तो ये पानी हमें आगे क्या करना है इसका भी मैं बता दूँगी। इसको साइड में रख लेना है। अब ये गाजर थोड़ी ठंडी हो गई है। अब मैं क्या कर रही हूँ, ये देख सकते हो ये ग्राइंडर जार लिया है, इसमें मैं डाल दे रही हूँ पूरी गाजर बॉईल की हुई को। तो इनकी हम बिल्कुल फाइन प्यूरी बनाएंगे, बिल्कुल फाइन प्यूरी बनाएंगे और इसको चलाएंगे रुक रुक के। और यदि आपकी ना पीस पाए अच्छे से प्यूरी तो थोड़ा सा पानी एक दो चम्मच इसमें डाल सकते हो, जो इसका पानी है गाजर का वही डालिएगा। तो इस तरह की फ़ाइन प्यूरी आपको बना लेनी है। इस तरह की मैंने बिल्कुल फ़ाइन प्यूरी सी बना ली है इसकी। अब मैं इसको रख दूँगी थोड़ा साइड में। अब देखिए ये मैंने पानी जो बॉयल में बाउल में रखा था उसका मैं क्या करूँगी, ये देखिए मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है वो इसमें डाल दे रही हूँ। कस्टर्ड पाउडर मैं करीबन तीन चम्मच के लगभग डालूँगी। यदि आपके पास कस्टर्ड पाउडर ना हो तो अरारोट पाउडर डाल दीजिए, वही काम करेगा। तो ये कस्टर्ड पाउडर करीबन मैंने तीन चम्मच डाला है। इसको अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से मिला लेना है क्योंकि इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, बिल्कुल अच्छे से नीचे बैठ जाता है, तो इसको अच्छे से मिला लेना है।
तो जो हमने गाजर का पानी था उसी में ही डाल के इसको मिलाया है। तो हमें इसको रख देना है साइड में। तो आगे का प्रोसेस हमें क्या करना है, तो आपको ये दिखाई दे रहे होंगे कुछ चंक्स, तो ये गाजर के ही आप सोच रहे हो इसमें क्या पड़े हुए हैं, तो ये गाजर के ही हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, ये नॉन स्टिक पैन मैंने रख दिया है इंडक्शन पे, और ये जो मैंने प्यूरी बनाई थी गाजर की वो इसमें मैं डाल दूँगी सीधी। इसमें ना कोई हमने घी डाला ना कुछ डाला है, सीधे मैंने प्यूरी डाली है इसमें। अब मैं क्या करूँगी, मैं लूँगी चीनी। तो चीनी मैंने कितनी ली है, छोटी कटोरी, बिल्कुल छोटी साइज़ की कटोरी है। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा आपको कितनी लेनी है, क्योंकि जो रेड वाली गाजर आती है वो थोड़ी मीठी आती है। यदि आप रेड वाली ना हो, आपके पास दूसरी वाली येलो येलो वाली सी दिखती है वो होती है तो कम मीठी होती है, तो उसमें थोड़ा मीठा ज़्यादा रखना पड़ेगा आपको यदि वो वाली गाजर आप ले रहे हो तो। अब देखिए ये अरारोट मैंने जो कस्टर्ड पाउडर का पानी इसमें घोला था वो भी आपको डाल देना है। अब इसको बस चलाते रहना है और कुछ नहीं करना है। मैं इसको चला दूंगी। तो यदि आप गैस पे बना रहे हो तो स्लो टू मीडियम गैस पे रखिएगा। मैं इंडक्शन चूल्हे पे बना रही हूँ तो मैं सेवन हंड्रेड पे ही इसको रख रखा है। तो इसको चलाते रहना, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, नहीं आपका कस्टर्ड पाउडर जो इसमें डाला है वो नीचे बैठ जाएगा और लम्प्स पड़ जाएंगे, वो ख़राब हो जाएगी जो आप recipe बना रहे हो। तो मैं बिल्कुल लगातार इसको चलाती रही हूँ। तो देख सकते हो इस तरह का ये बन के रेडी हो गया है। अब इससे ज़्यादा हमें नहीं करना है और हमें इसको बंद कर देना है। यदि आप गैस पे बना रहे हो तो गैस बंद कर दीजिए। मैं इसको बंद कर दूँगी। मैं बस मैंने इतना बना लिया है, अब इसको मैं बंद कर दूँगी और अब मैं इसको नीचे उतार लूँगी। अब हाँ प्लीज़ मैंने ये इसमें क्या डाला था वो भी मैं बता दूँ, मैं शूट करना भूल गई थी। इसमें मैंने डाला था जैसे एसेंस, वेनिला एसेंस डाला था। यदि आपका वेनिला एसेंस ना हो तो आप डाल दीजिए इसमें इलायची पाउडर, मैंने वो डाला था, मैं शूट करना भूल गई थी, तो प्लीज़ आपको मैंने बता दिया है, मैंने ये डाला है इसके अंदर। उससे क्या होता है कि आइसक्रीम जैसा फ्लेवर आता है। यदि आप ना डालो तो आप इलायची पाउडर डाल लीजिए और उसमें भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इधर मैंने एक प्लेट ली थी, प्लेट में अच्छे से घी लगा लिया, घी लगा के और इसको मैंने डाल दिया इसमें पूरी प्यूरी जो मैंने बनाया है वो पूरी मैंने डाल दी है। और इसको जमने सेट रहने होने के लिए चार से पाँच घंटे के लिए मैंने फ्रीजर में रख दिया था। तो फ्रीज फ्रिज में रख दिया है, फ्रीजर में नहीं फ्रिज में रखा था और ये सेट हो चुका है और मैं निकाल लूँगी इसको। देख सकते हो ये बिल्कुल आराम से निकल जाएगी, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। और देखिए बिल्कुल आसानी से निकल चुकी है। अब मैं क्या करूँगी, आप चाहो तो जैसे इसको पीसेज में कट कर सकते हो। मैं क्या करूँगी, एक लूँगी ढक्कन, जो डिब्बे का होता है वो ढक्कन लेंगे और उससे मैं कट करूँगी, गोल गोल साइज़ में कट करके इनको पीसेज में निकालूंगी, तो दिखने में अच्छे लगते हैं। तो आपको जैसा मन हो उस तरीके से आप कट कर सकते हो। मैंने ये जो डिब्बा था वो जिसका ऊपर का ढक्कन आता है उसके द्वारा मैं इसको कट कर रही हूँ और इसको इस तरह से निकालेंगे, गोल गोल पीसेज में कट कर रहे हैं। अब मैं क्या करूँगी, जो मैंने नारियल का बुरादा लिया था उसमें इस तरह से मैं इस तरह से लिपेट दूँगी इस पर, तो दिखने में अट्रैक्टिव लगता है और खाने में तो लगते ही हैं। जो ऊपर से नारियल का बुरादे का टेस्ट आएगा तो बहुत ही टेस्टी वाली मिठाई लगती है। आपके पास नारियल का बुरादा ना हो तो जैसे शक्कर आती है उसके भी आप इस तरह से लगा सकते हो, बहुत ही अच्छी लगती है दिखने में। तो इस तरह से मैं नारियल के बुरादे से ही इसको इस तरह से गार्निश कर दूँगी, दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है और ये टेस्टी बहुत ही टेस्ट आता है इससे नारियल के बुरादे से इस मिठाई में। तो ये हमारी मिठाई बन के रेडी हो गई है और इस पर मैंने गार्निश किया है धनिया से, दिखने में अच्छा लगे। यदि आपको जिस चीज़ से गार्निश करना हो उससे कर दीजिए, जैसे ड्राई फ्रूट से भी कर सकते हो, जो आपकी पसंद हो उससे उससे कीजिएगा। तो धनिया मैंने अपनी मर्ज़ी से लगाया, देखने के लिए अट्रैक्टिव लगे। तो आपको recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe में। Okay, bye friend.